हूं। आज है 25 अगस्त 2021 और 25 अगस्त 2021 से जितने भी इंपॉर्टेंट Current affairs बने हैं उन सभी का डिस्कशन करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दें और लास्ट में Current affairs का क्विक रिवीजन करेंगे और डेली की तरह दस Statics GK करेंगे। दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं question number one. Question number one है, भारत का पहला स्वदेशी मोटर चालित व्हील चेयर नियोबोल्ट को किसने विकसित किया है? तो यह स्वदेशी मोटर चालित व्हील चेयर नियोबोल्ट को यह आईआईटी मद्रास ने विकसित किया है। इसका राइट आंसर होगा option number D, IIT Madras. IIT Madras Nyobolt नाम से भारत का पहला स्वदेशी मोटर चालित व्हील चेयर वाहन विकसित किया है, जिसका उपयोग न केवल सड़कों पर बल्कि उबड़ खाबड़ इलाकों में भी किया जा सकता है। नियोबोल्ट नाम से बने स्वदेशी मोटर चालित व्हीलचेयर की अधिकतम गति 25 किलोमीटर प्रति घंटा है और यह प्रति चार्ज 25 किलोमीटर तक की यात्रा कर सकती है। यह व्हीलचेयर विकलांग यूजर्स को कार, ऑटो रिक्शा या स्कूटर की तुलना में अधिक सुविधा और सेफ्टी प्रदान करती है। भारत का पहला top five current affairs revision कर लेते हैं। भारत के पहले हार्ट फ्लेयर बायोटेक का उद्घाटन किस राज्य में हुआ है? तो यह केरल में हुआ है। शहरी क्षेत्र में वन संसाधन अधिकारों को मान्यता देने वाले देश का पहला राज्य कौन बना है? तो यह छत्तीसगढ़ बना है। भारत का पहला वाटर प्लस शहर कौन सा बना है? तो यह इंदौर मध्य प्रदेश बना है। भारत का पहला drone processing lab and research centre कहाँ खोला गया है? तो यह तिरुवनंतपुरम में खोला गया है। सैटेलाइट फोन से लैस होने वाले देश का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा बना है? तो यह राष्ट्रीय उद्यान काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान यानी काजीरंगा नेशनल पार्क बना है। कौन क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज भारत का पहला क्रिप्टो यूनिकॉर्न बना है? तो यह कॉइन डीसीएक्स बना है। अगला क्वेश्चन है, academic ranking of world university की रिपोर्ट के अनुसार विश्व की सर्वश्रेष्ठ यूनिवर्सिटी कौन सी बनी है? तो यह बनी है हार्वर्ड विश्वविद्यालय यह बनी है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, हार्वर्ड विश्वविद्यालय। हार्वर्ड विश्वविद्यालय अमेरिका में स्थित है। <clears throat> आप देख लेते हैं टॉप टेन यूनिवर्सिटी कौन है। तो हार्वर्ड विश्वविद्यालय प्रथम स्थान पर है, स्टैनफोर्ड ये सेकेंड स्थान पर है, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय यह थर्ड स्थान पर है। इसको जारी कौन करता है? तो शंघाई रैंकिंग कंसल्टेंसी जारी करता है। अगला क्वेश्चन है, Ntpc ने किस राज्य में 25 मेगावाट की देश की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर पीवी परियोजना की शुरुआत की है? तो यह आंध्र प्रदेश में की है। इसका राइट आंसर होगा option number C, Andhra Pradesh. सरकारी कंपनी Ntpc ने आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में अपने सिम्हाद्री थर्मल स्टेशन के जलाशय पर भारत ने 25 मेगावाट की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर पीवी परियोजना शुरू की है। इस परियोजना में एक लाख से अधिक और पीवी मॉड्यूल से बिजली पैदा करने की क्षमता है। ये Ntpc ने की है। तो Ntpc के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। Ntpc भारत की सबसे बड़ी बिजली उत्पादक कंपनी है। इसकी फुल फॉर्म है national thermal power corporation limited. Hindi में कहा जाता है राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम लिमिटेड। इसकी स्थापना सात नवंबर उन्नीस सौ पचहत्तर को की गई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली है और इनका M D and C E O ये गुरदीप सिंह है। अगला क्वेश्चन है, विश्व जल सप्ताह 2021 कब तक मनाया जाएगा? तो यह विश्व जल सप्ताह 2021 यह मनाया जाएगा 23 से 27 अगस्त तक ले यह मनाया जाएगा। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 23 से 27 अगस्त। विश्व जल सप्ताह 2021 का आयोजन 23 से 27 अगस्त तक पूरी तरह से डिजिटल प्रारूप में किया गया है। विश्व जल सप्ताह वैश्विक जल मुद्दों और अंतर्राष्ट्रीय विकास से संबंधित चिंताओं को दूर करने के लिए उन्नीस सौ इक्यानवे से स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय जल संस्थान द्वारा आयोजित एक वार्षिक कार्यक्रम है। इस सप्ताह को मनाने का उद्देश्य विश्व के सभी देशों में स्वस्थ एवं सुरक्षित जल की उपलब्धता सुनिश्चित करवाना है, साथ ही जल संरक्षण के महत्व पर ही ध्यान केंद्रित करना है। विश्व जल सप्ताह 2021 का थीम है बिल्डिंग रिजिलियंस फास्टर। क्या है तो बिल्डिंग रिजिलियंस फास्टर। अगला क्वेश्चन है, बैटलफील्ड पुस्तक किसने लिखी? तो बैटलफील्ड ये पुस्तक यह लिखी है तो यह, यह विश्राम बेडेकर ने लिखी। इसका right answer option number A Vishram Bedekar. अब देख लेते हैं फाइव बुक एंड ऑथर के बारे में जो एग्जाम पॉइंट व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वो 1232 kilometre the long journey home पुस्तक यह विनोद कपारी ने लिखा है। All you need is Josh inspiring story of course and conviction in इक्कीस सेंचुरी इंडिया पुस्तक यह सुप्रिया पॉल लिखी है। Staging the players in my life पुस्तक यह रवि शास्त्री ने लिखा है। सावरकर ए कॉन्टेंटेड लैगेज उन्नीस सौ चौबीस उन्नीस सौ छियासठ पुस्तक यह विक्रम सपंत ने लिखा है। The fourth lion is for Gopal Krishna Gandhi पुस्तक यह वेणु माधव गोविंद और श्रीनाथ राघव ने लिखा है। अगला क्वेश्चन है, विश्व की पहली जीवाश्म मुक्त स्टील किस देश ने बनाई है? तो विश्व की पहली जीवाश्म मुक्त स्टील यह बनाई है तो स्वीडन ने बनाई है। इसका राइट आंसर होगा option number A Sweden. Sweden green steel venture हाइब्रिड कंपनी ने कोयले का उपयोग किए बिना उत्पादित स्टील की विश्व विश्व की पहली ग्राहक डिलीवरी की है। इस स्टील को hydrogen breakthrough iron making technology का उपयोग करके बनाया गया है, जो कोयले और कोक के बजाय हंड्रेड परसेंट जीवाश्म मुक्त हाइड्रोजन का उपयोग करता है। तो ये स्वीडन ने बनाया, तो स्वीडन के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। स्वीडन यूरोप महाद्वीप में स्थित है। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम है। स्वीडन की करेंसी स्वीडिश क्रोना है और स्वीडन के वर्तमान प्रधानमंत्री स्टीफन लोफवेन है और स्वीडन की संसद का नाम यह है रिक्सडॉग है। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने काबुल से भारतीय नागरिक को सुरक्षित वापस लाने के लिए कौन सा ऑपरेशन शुरू किया? तो यह भारत सरकार ने काबुल से भारतीय नागरिक को सुरक्षित लाने के लिए यह ऑपरेशन ऑपरेशन देवी शक्ति शुरू किया। इसका राइट आंसर होगा option number C, operation Devi Shakti. Afghanistan पर तालिबान के कब्जे के बाद काबुल से भारतीय नागरिकों और अफगान सहयोगियों को सुरक्षित लाने के लिए भारत ने जटिल मिशन का नाम ऑपरेशन देवी शक्ति रखा है। तो ये अफगानिस्तान से लाया, तो अफगानिस्तान के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। अफगानिस्तान एशिया महाद्वीप में स्थित है। अफगानिस्तान की राजधानी काबुल है। अफगानिस्तान की करेंसी अफगानी है। भारत ने किस देश ने काबुल नदी पर शहतूत बांध का निर्माण किया है? तो अफगानिस्तान में किया है। डुरंड रेखा किन दो देशों के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? तो यह पाकिस्तान और अफगानिस्तान। सोरा किस देश का संसद का नाम है? तो यह अफगानिस्तान का संसद का नाम है। भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ सबसे कम है? तो यह अफगानिस्तान के साथ सबसे कम है, 106 किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है, academic ranking of world university की रिपोर्ट के अनुसार भारत का सर्वश्रेष्ठ यूनिवर्सिटी कौन सा बना है? तो यह academic ranking of world university की रिपोर्ट के अनुसार भारत का सर्वश्रेष्ठ यूनिवर्सिटी बना है, तो यह बना है आई I S C Bengaluru बना है। इसका राइट आंसर होगा option number A, I I S C Bengaluru. Shanghai ranking consultancy and academic ranking of world university 2021 जारी की है। इस रैंकिंग के लिस्ट में आई I S C Bengaluru को देश में बेस्ट यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है। वहीं कलकत्ता यूनिवर्सिटी दूसरे स्थान पर रही है। I I S C Bengaluru Karnataka राज्य में स्थित है। अब देख ले टॉप टेन यूनिवर्सिटी भारत की कौन कौन है। तो ये फर्स्ट नंबर पर ये आई I S C Bengaluru है और सेकेंड स्थान पर ये कलकत्ता यूनिवर्सिटी है और थर्ड पर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है। और इसे जारी कौन करता है? तो इसे जारी यह शंघाई रैंकिंग कंसल्टेंसी जारी करता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन योजना को किसने लॉन्च किया है? तो राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन योजना को यह शुरू किया है निर्मला सीतारमन ने शुरू किया। इसका राइट आंसर होगा option number C, Nirmala Sitharaman. वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने 23 अगस्त 2021 को चार वर्षीय राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन योजना का अनावरण किया।
इसका उद्देश्य है कि इस पहल का मुख्य उद्देश्य मुद्रीकरण के माध्यम से अवसंरचना निर्माण को संभव बनाना है, जिसमें क्षमता के लिए लिहाज से अपने अपने क्षेत्रों के उत्कृष्ट सार्वजनिक और निजी क्षेत्र सहयोग करे, जिससे सामाजिक आर्थिक विकास को संभव बनाया जा सके और देश के नागरिक की जीवन की गुणवत्ता में सुधार हो। तो अब देख ले टॉप फाइव राज्य की योजना के बारे में। तो ये प्रशिक्षु प्रोत्साहन योजना यह उत्तर प्रदेश राज्य सरकार की है। तो ये अंधधुति और मैत्रेयी योजना ये कर्नाटक राज्य की है। दिव्यांगजन शादी प्रोत्साहन योजना ये उत्तर प्रदेश की है। एक पौधा सुपोषित व्यक्ति के नाम योजना ये राजस्थान की है। पंख योजना ये मध्य प्रदेश राज्य की है। अगला क्वेश्चन है, भू स्थानिक नियोजन पोर्टल युक्त धारा किसने लॉन्च किया है? तो ये भू स्थानिक नियोजन पोर्टल युक्त धारा यह लॉन्च किया है तो यह गिरिराज सिंह ने लॉन्च किया है। इसका राइट आंसर होगा option number D, Giriraj Singh. सरकार ने एक नए भू स्थानिक नियोजन पोर्टल युक्त धारा की शुरुआत की है। यह पोर्टल रिपोर्ट सेंसिंग और भौगोलिक सूचना प्रणाली आधारित डेटा का उपयोग करके नई मनरेगा संपत्तियों को सुविधाजनक बनाने में मदद करेगा। केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री गिरिराज सिंह ने इस पोर्टल का शुभारंभ किया है। तो दोस्तों आज जो 25 अगस्त से संबंधित पूरे Current affairs कर लिए, अब इसका क्विक रिवीजन कर लेते हैं। पहला है कि भारत का पहला स्वदेशी मोटर चालित व्हील चेयर नियोबोल्ट को किसने विकसित किया है? तो आईआईटी मद्रास ने विकसित किया है। Academic ranking of world university की रिपोर्ट के अनुसार विश्व की सर्वश्रेष्ठ यूनिवर्सिटी कौन सी बनी है? तो हार्वर्ड विश्वविद्यालय यह बनी है। Ntpc ने किस राज्य में 25 मेगावाट की देश की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर पीवी परियोजना की शुरुआत की है? तो यह आंध्र प्रदेश में की है। विश्व जल सप्ताह 2021 कब से कब तक मनाया जाएगा? तो यह 23 से 27 अगस्त तक मनाया जाएगा। बैटल फील्ड पुस्तक किसने लिखी है? तो यह विश्राम बेडेकर ने लिखी है। विश्व की पहली जीवाश्म मुक्त स्टील किस देश ने बनाई है? तो यह स्वीडन ने बनाई है। भारत सरकार ने काबुल से भारतीय नागरिकों को सुरक्षित वापस लाने के लिए कौन सा ऑपरेशन शुरू किया है? तो ऑपरेशन शक्ति शुरू किया है। Academic ranking of world university की रिपोर्ट के अनुसार भारत का सर्वश्रेष्ठ यूनिवर्सिटी कौन सा बना है? तो आईआईएससी बेंगलुरु बना है। राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन योजना को किसने लॉन्च किया है? तो ये निर्मला सीतारमन ने लॉन्च किया है। भू स्थानिक भू स्थानिक नियोजन पोर्टल युक्त धारा को किसने लॉन्च किया है? तो ये गिरिराज सिंह ने लॉन्च किया है। तो दोस्तों आज 25 अगस्त से संबंधित जितने भी Current affairs बने हैं और उनके फैक्ट के साथ डिस्कशन कर लिए हैं और डेली की तरह आप 10 Statics GK देख लेते हैं। पहला है इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना किस वर्ष की गई? तो ये 1921 में की गई। नीलगिरी पर्वतमाला किस राज्य में स्थित है? तो यह तमिलनाडु में स्थित है। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा दिल्ली में विधानसभा की स्थापना की गई? तो यह उनहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे में दिल्ली में विधानसभा की स्थापना की गई।
दिल्ली के हौज खास क्षेत्र में चोर मीनार यानी कि चार मीनार, चोर मीनार किसने, किसके द्वारा बनाई गई? तो ये अलाउद्दीन खिलजी द्वारा बनाई गई। सर्वप्रथम किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के समय वंदे मातरम लोगों का लोकप्रिय गीत बना? तो ये स्वदेशी आंदोलन अवधि उन्नीस सौ पाँच से ग्यारह के बीच यह बना। अगला है, भारत में वस्तु एवं सेवा कर यानी जीएसटी कब लागू हुआ? तो ये जीएसटी लागू हुआ एक जुलाई 2017 को लागू हुआ। अगला है, किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा भारत में वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी को लागू किया गया? तो ये एक सौ एकवां संविधान संशोधन 2017 के द्वारा जीएसटी को लागू किया गया। किस देश ने वस्तु एवं सेवा कर सबसे पहले लागू किया? तो यह फ्रांस ने सबसे पहले जीएसटी लागू किया। कंप्यूटर का मस्तिष्क किसे कहा जाता है? तो ये सीपीयू को कहा जाता है, यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को कहा जाता है। चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन थे? तो यह सुंदरलाल बहुगुणा थे। तो दोस्तों आज 25 अगस्त से संबंधित जितने भी Current affairs बने हैं उनको फैक्ट के साथ रिवीजन, रिवीजन करके उसका फैक्ट बता दिए और डेली की तरह दस स्ट्रेटजी के भी पूरा कर लिए। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।